ये डर्टी गेम इतना गंदा गेम कौन खेल रहा है? कौन दरार डालना चाहता है सपना और Anshu के बीच में? Anshu का Channel Hacked किसने किया? इतने सारे नेगेटिव कमेंट्स को लाइक Anshu की आईडी से कौन कर रहा था? So friends, welcome to my channel, it's me Swati. कैसे हैं आप? I hope आप मजे में होंगे। तो सुबह Anshu का एक वीडियो आता है जहां पे वो साफ-साफ कहती है कि दी रॉट Channel मुझको नहीं चाहिए, और बार-बार यही कह रही थी कि नेगेटिविटी मत करो Channel पे, ठीक है। और, अ, सपना को बार-बार यही कहा जा रहा था कि आप अपनी कमेंट सेक्शन से, अ, अगर नेगेटिविटी ज्यादा मिल रही है तो कमेंट सेक्शन ऑफ कर दो, आप आगे का सोचो, है ना, इन चीजों पे ध्यान मत दो, कल को तो ये लोग ये भी कहेंगे ये भी कहेंगे। तो उनकी वीडियो में, उसी वीडियो में कुछ कमेंट्स जहां पे सपना के लिए हेट मिल रहा था वहां पे Beinganshu वाली आईडी से हार्ट दिए जा रहे थे, लाइक किए जा रहे थे। सो फ्रेंड्स, आखिर ये चक्कर क्या है? कौन है जो ये सब चीजें करवा रहा है? जो Anshu वीडियो में ये बार-बार कह रही है कि पॉजिटिविटी दो, उन्हें अच्छे कमेंट्स करो, वो ही सपना के अगेंस्ट हेट जहां मिल रहा है उन कमेंट्स को लाइक करेगी, ऐसा तो सपने में भी नहीं हो सकता। So friends, welcome to my channel, it's me Swati. I hope आप लोग मजे में होंगे, बढ़िया होंगे। तो कुछ टाइम पहले ही Anshu ने वीडियो डाला है जहां पे उसने लिखा है कि someone hacked my YouTube account and spreading hate against भाभी। सो ये जब मैंने देखा ना, ये दो मिनट तीन मिनट कुछ, अ, करके वीडियो है, तो आखिर में कोई बहुत ही गंदा गेम खेल रहा है और इसने साफ-साफ बोला है कि, अ, मेरे यूजर आईडी, इस आईडी से लॉगिन किया गया है कहीं गुजरात से, तीन टाइम्स उसने टाइम भी बताया है, और जहां पे उनके लिए हेट है, जहां पे गंदे गंदे कमेंट्स हो रहे हैं, कोई उसको गाली दे रहा है सपना को, तो वहां पे लाइक किया जा रहा है। और इसका साफ-साफ ये कहना था कि उस टाइम तीन से सात बजे तक मैं अपनी, अ, पढ़ाई कर रही होती हूँ, मेरी ऑनलाइन क्लासेस होती हैं, मुझे तो कुछ पता भी नहीं है, लेकिन कोई इतना गंदा गेम खेल रहा है। जहां पे जिस वीडियो पे मैं पॉजिटिविटी की बात कर रही हूँ वहां पे मैं ही खुद इस तरह के कमेंट्स को लाइक क्यों करूंगी, है ना। और सा-, साफ-साफ यहाँ पे जो Anshu है उसने ये भी कहा कि सब उनका भी, उन्होंने मुझे स्क्रीनशॉट्स भेजे, अ, सपना ने, भाभी ने, और उन्होंने बोला कि ऐसा भी क्या हो गया है ना कि इतने गंदे गंदे कमेंट्स को तू लाइक कर रही है। और एक जो विश्वास है, है ना, विश्वास तोड़ दिया। मतलब सोचो, सपना भरोसा करती है Anshu पे, तो इसी भरोसे को कौन है जो इतने गंदे तरीके से तोड़ रहा है। हालांकि इसने बोला है Anshu ने कि मैंने पासवर्ड चेंज कर दिया है और सब कुछ, लेकिन किसी का गंदा षड्यंत्र चल रहा है। और यहाँ पे मुझे लगता है कि सपना को, अ, जिस तरह की चीजें चल रही हैं उसका इस टाइम डिप्रेशन में है, बहुत सारी चीजें उसके दिमाग में है, तो इन नेगेटिव कमेंट से कहीं सपना को ये ना लगे कि Anshu कर रही है। भाई देखो, Anshu कभी ये सब काम नहीं कर सकती है। सपना को भी Anshu पे भरोसा होना चाहिए, राइट, कि नहीं Anshu ऐसे काम नहीं करेगी। वो साफ-साफ कह रही है कि मैंने ना ही कमेंट्स लाइक किए, उसने, अ, किसी ने मेरे Channel को हैक करने की कोशिश करी। भाई आए दिन हम ये चीजें सुन रहे हैं। अभी आप उधर देखिए जो अंकुश सक्सेना है, उनका चैनल दो चैनल हैक हो गए, उनका और स्वाति का राइट तो वो भी अपने बेटे के चैनल पे वीडियोस डाल रहे हैं। तो यूट्यूब पे ये सब चीज़ें चल क्या रही है? खैर, यहाँ पे चैनल हैक हुआ नहीं, लेकिन हाँ किसी ने कोशिश ज़रूर करी है और आ, सपना के खिलाफ जो कमेंट्स हैं वहाँ पे लाइक किया गया है। और साफ साफ ये कहना है Anshu का, जिस वजह से Anshu ने पासवर्ड वगैरह चेंज कर दिया है। अच्छी बात है कि अब पासवर्ड चेंज कर दिया तो अब फ्यूचर में अगर कोई अटेम्प्ट ऐसा हुआ, बाकी मैं यही कहूँगी आपके पास कोई मेल आता है, कोई वैसे क्लिक्स वगैरह लिंक्स आते हैं तो उस पर आप क्लिक ना करें। ये सोच के बड़ी हैरानगी होती है। सुबह तक ये कह रही थी कि आ, मैंने भी वो वीडियो, मैंने उस पर रिएक्शन भी दिया कि वो कभी कर ही नहीं सकती ऐसा इस तरह की हरकतें, ठीक है, क्योंकि वो खुद वीडियो में कह रही थी कि आपका चैनल मुझे नहीं चाहिए और मैं इसी चैनल पे वीडियो नहीं बना पाती हूँ, उस चैनल पे मैं क्या ही वीडियो बनाऊंगी। और सपना को भी अपने फ्यूचर, क्योंकि उसको पता है कि भाभी के पास यही एक, कहते हैं ना कि फाइनेंशियल सोर्स है इनकम का, यूट्यूब चैनल्स दो, दी रॉट और एक स्नैपी गर्ल, ठीक है, सपना चौधरी वाला। तो वो उन दो चैनल से ही जो भी उसको रेवेन्यू मिलता है, जितनी भी वीडियोस बनाने पर, मेहनत करने पर, वो उससे ही अपनी बेटी का फ्यूचर, अपना फ्यूचर देखना है। तो यहाँ पे Anshu ने सपना के साथ वो हमेशा खड़ी रही है, सपना को हमेशा उसने सपोर्ट किया है। तो मुझे लगता है कि किसी की बड़ी गंदी साजिश है। वैसे कमेंट्स में मैंने देखे जहाँ पे लोग साफ साफ ये कह रहे हैं कि ये Anshu के पापा के काम है, हो सकता है उनके पास पासवर्ड रहा हो, वो इतना ज़्यादा तरीके से जो लोग सपना के खिलाफ हेट दे रहे हैं, है ना। अब सपना का साफ साफ Anshu का ये कहना है कि अब उनको मेरे पे विश्वास नहीं रहेगा, वो मेरे पे विश्वास करती थी, इन चीज़ों के बाद वो कहाँ से मुझ पे ट्रस्ट करेंगे। लेकिन मुझे लगता है कि इतनी जल्दी सपना को ऐसा नहीं करना चाहिए। Anshu ने हमेशा साथ दिया है, हमेशा खड़ी रही है, स्ट्रांगली खड़ी रही है, तो सपना भी उस पर बिल्कुल भरोसा करेगी। मैंने कमेंट्स पढ़े जहां पे लोग कह रहे हैं कि आप स्टडी पे फोकस कीजिए, आप डेली का आ, लोगों का रोना धोना चलता है यूट्यूब पे हमेशा, ये सब Anshu कितनी टॉर्चर हो रही है, मेरे को डर है कि कहीं कुछ गलत ना हो जाए। Be strong Anshu, please Anshu, तुम ट्वेल्थ तक सोशल मीडिया से दूर हो जाओ, ना पढ़ो इन सब के चक्कर में, सिर्फ अपनी स्टडी पर ध्यान दो, अपना कैरियर खराब ना करो, मेंटली डिस्टर्ब हो, पूरी लाइफ पड़ी है आगे, उसमें दिमाग होगा तो वो तुम्हारा यकीन करेगी कि Anshu इतना ही भरोसा था तुम पर। अरे साइबर सेल में कंप्लेंट डालो, सब बाहर आएगा, मुझे तो सपना लगती है, सब सपना ने ही सब शुरू किया है, तुम्हारे पापा ही करवा रहे होंगे कमेंट्स में लाइक, ये भी बहुत तेज लड़की है। तो काफी लोग कह रहे हैं कि ये सपना ने खुद ही किया है, कुछ लोग कह रहे हैं कि ये Anshu के पापा ने करवाया है, सपना खुद क्यों करेगी? हाँ, सपना तो ये चैनल दे रही थी किसको, Anshu को, है ना, और वो चैनल्स अप, अप, जो लाइक कमेंट करेगी अपने ही खिलाफ, ऐसा मुझे नहीं लगता है। लेकिन कुछ लोग कह रहे हैं कि आ, मैं सपना जी से कहना चाहता हूं कि आप अपना काम करो, दूसरों को जो बोलना है वो बोलने दो, उनको इग्नोर मारो, तभी आप खुश रहोगे। ये गलती सपना की भी है, सपना को भी ट्रस्ट रखना चाहिए। तो हाँ बिल्कुल मुझे लगता है कि Anshu झूठ नहीं बोल रही और ऐसा हो ही नहीं सकता। वो उसकी जो एक इनोसेंस है, उसकी सिंप्लिसिटी इनोसेंस हम, हमें दिखती है और हमेशा से जिस तरह से वो आ, बोल रही है कि मुझे तो मेरा तो उस टाइम ऑनलाइन क्लासेस होती है, मैं तो कर ही नहीं सकती। लेकिन ये इतनी जल्दी उसने वीडियो डाला ताकि यस सपना को और जो जनता है जो इनको रोज देखती है उनको ये ऐसा ना लगे कि Anshu ने ऐसा करा है और Anshu कभी ऐसा कर नहीं सकती है। वो खुद कह रही है, बार बार कह रही है। तो Anshu आप कंसंट्रेट करो स्टडीज पे। पता नहीं यार लोग क्यों इतना परेशान करते हैं, इनको क्या मिलता है इन लोगों को परेशान करके। काफी लोगों का ये कहना है कि ये जो कोई भी कर रहा है वो बस आपको और सपना को अलग करने की साजिश कर रहा है। पारिवारिक मन मुटाव को तीसरा कोई बहुत बड़ा मुद्दा बनाना चाहता है आप दोनों को। अलग होना साथ में होना ये अलग बात है, लेकिन रियल में अगर तुम्हारे रिश्ते इतने सच्चे थे तो तुम उन रिश्तों के आधार पर अपना भरोसा तो रख सकते हो एक दूसरे पर। तो मुझे लगता है कि बिल्कुल ये जो चीज़ बोली और सपना इस पे विश्वास नहीं कर रही, सपना ने ऐसे बोल दिया कि ऐसा भी क्या हो गया, तू कमेंट लाइक कर रही है। तो देखिए सपना का जो अभी जिस जोन में है ना वो वो अभी बहुत अच्छे से मुझे लगता है मेंटली वो परेशान है, ठीक है। उसने इतने टाइम से, मैंने जैसे बोला था मेंटल पीस नहीं है उसको, अभी बहुत नेगेटिविटी है। मुझे लगता है उसके आसपास वाले लोगों को, उसकी मदर, उसके भाइयों को उसको समझाना चाहिए। Anshu पे तो उसको खुद भी भरोसा होना चाहिए कि उसने हमेशा वो खड़ी रही है उसके साथ। राजवीर जी के जाने के बाद Anshu ही थी जो उसका ध्यान रख रही थी। तो आज सपना को बिल्कुल भरोसा करना चाहिए Anshu पे। बाकी यस स्नैपी गर्ल्स पे कोई अभी अपडेट सपना की तरफ से नहीं आया है। और इन सब चीज़ों में ये जो Anshu है इसको टॉर्चर किया जा रहा है, गंदा गेम यहाँ पे चल रहा है सोशल मीडिया पे। अब कौन ये सब चीज़ें कर रहा है और साफ साफ Anshu, क्योंकि ये चैनल देखिए इसका है Beinganshu है ना, और ये बीच बीच में छोटी मोटी वीडियोस डालती है, तो एक बच्ची पे इतना टॉर्चर, इतना डर्टी गेम किया खेला जा रहा है वाया Anshu, राइट। काफी लोग कह रहे हैं कि Anshu कभी भी कुछ ऐसा नहीं करेगी, पर बेटा तुम संभल कर रहो, दुनिया में बहुत लोग होते हैं ऐसे जो बुरे होते हैं। काफी लोगों ने, आपने देखा होगा पिछले वीडियो में इतने गंदे कमेंट्स आ रहे थे सपना के खिलाफ, गालियां वगैरह भी थी, उन कमेंट्स को लाइक किया जा रहा था Anshu Beinganshu आईडी से। तो अब उस कमेंट सेक्शन के कमेंट सेक्शन को ऑफ कर दिया गया है। बाकी मुझे लगता है इस कमेंट्स, इस वाले इसने अपडेट जरूर अपनी तरफ से सही किया, दे दिया, पासवर्ड भी चेंज कर दिया, लेकिन यस इसके भी कमेंट्स आप ऑफ कर दो, लोगों को स्ट्राइक दो, लखन भाई से बोलो हेल्प करेंगे। Sapna ignore this type comment, Anshu ऐसा कर ही नहीं सकती, तुम्हें तो उस पर भरोसा होना चाहिए। Anshu परेशान मत हो तुम। Anshu उसका स्क्रीनशॉट लेके भाभी को सेंड कर दो लोकेशन गुजरात का। इसने Anshu ने ये चीजें जरूर बोली कि मेरे लॉगिन किया गया है मेरे यूजर आईडी को से, तो उसने जगह भी बताई गुजरात से अभी कुछ तीस मिनट पहले। तो मुझे लगता है कि उसका पर्टिकुलर स्क्रीनशॉट करके उसको सपना को जरूर भेजना चाहिए। वैसे मुझे समझ नहीं आता कौन ऐसे लोग हैं, वैसे ही देखिए ये लोग कितने परेशान हैं, एक हंसते खेलते घर को सही में नज़र लग गई। और जो चीज़ें कुछ लोग जो इतना मतलब एक दूसरे के खिलाफ भड़काने के लिए इस तरह के काम कर रहे हैं right Anshu please concentrate on your studies life में आगे बहुत अपॉर्चुनिटी आएगी, आप टेंशन ना लो, आप कमेंट सेक्शन बंद ही कर दो। बाकी मुझे लगता है कि इन सब चीज़ों में जो लखन है वो डेफिनेटली हेल्प करेंगे अगर आप लखन भाई को कांटेक्ट करते हो, ठीक है? क्योंकि आ, सब लोग लखन भाई ने हमेशा से हेल्प करी है सपना की और Anshu को भी वो बिल्कुल छोटी बहन की तरह ट्रीट करते हैं। बेटा अपनी पढ़ाई पर ध्यान दो। अच्छा इन सब चीज़ों में ना मैं जब Anshu को देखती हूँ, Anshu के लिए आप सोचिए कितना मुश्किल टाइम है। उसने अपनी क्लास का वो खुद कह रही है कि मेरे को इतने रिटर्न नोट्स अभी तक मेरा काम पूरा नहीं हुआ है ना, सब कुछ नोट्स अपडेट करने पड़ रहे हैं एकदम से आ, मतलब शहर से गांव में आ गई है, उसका आ, जो बोर्ड है वो चेंज हो गया है, स्कूल आ, सूट में दिखती है अब वो, एकदम से गांव में आके एडजस्ट कर रहा हूँ, उसकी भी बहुत महत्वाकांक्षाएं रही होंगी, उसमें वो वहाँ पे शहर में पड़ी है, लेकिन यहाँ पे आके she is adjusting. उसके साथ साथ सोशल मीडिया, तो मुझे भी लगता है कि सोशल मीडिया पे इतना ज़्यादा वो एक्टिव रह भी नहीं पाएगी, उसके एग्जाम्स भी हैं, उसकी पढ़ाई भी है, और साथ साथ जब इस तरह का मेंटल पीस खराब करने वाली चीज़ें आती है ना तो अच्छा नहीं लगता है, राइट? आप लोगों का क्या कहना है प्लीज़ मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। एंड येस, मैं वंस अगेन कहना चाहती हूँ कि आ, मुझे नहीं लगता कि Anshu इस तरह की हरकतें करेंगी। बाकी Anshu के पापा पे शक जता रहे हैं, कुछ लोग सपना के लिए कह रहे हैं, भाई मुझे नहीं लगता कि सपना ऐसे करेगी। कौन से ऐसे लोग हैं जो सपना पे शक कर रहे हैं? सपना खुद थोड़ी अपने लिए जो हेट वाले कमेंट्स आएंगे उनको हार्ट देगी और फिर वो Anshu को स्क्रीनशॉट भेज रही है। तो सपना को भी पता है कि Anshu नहीं करेगी, लेकिन कहीं ना कहीं सपना को ये चीज पता है कि ये सब पीछे करवाने वाला कौन है, है ना? आप लोगों को क्या लगता है नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय। एंड प्लीज जाने से पहले लाइक शेयर सब्सक्राइब करके जाइएगा।